दोस्तों, पिछले कुछ सालों में कोरोना महामारी के बीच एक और बीमारी ऐसी है जो सिर्फ जो न सिर्फ पेशेंट के लिए बल्कि डॉक्टर के लिए भी सिरदर्द बनी हुई है। हम बात कर रहे हैं Fungal Infection की। Fungal Infection ने पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ है, क्योंकि पहले ये होता था कि Fungal Infection सिर्फ बारिश में और धुपकाले में यानी गर्मी के मौसम में होता था, लेकिन अब ये हर साल कोई भी मौसम में हो रहा है। पहले ये होता था कि एक दो चट्टे आते थे, इसलिए उसे रिंगवर्म भी कहा जाता था, और साधारण सी दवाई लेने के बाद में या कई बार एक आधा क्रीम लगाने के बाद में ही ठीक हो जाते थे। लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा इलाज करने के बाद में भी, कई लोग साल साल इलाज करने के बाद में भी उनका फंगल ठीक नहीं हो रहा है। तो आज हम बात करेंगे कि अगर Fungal Infection हो गया तो कौन-कौन सी एहतियातें, कौन सी प्रिकॉशन लेना है, कौन सी Allopathic Treatment लेना है। अगर आप Allopathic Treatment ले लेके थक गए हैं, आपको उतना रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है, तो उसके साथ में मैं आपको गारंटेड Ayurvedic दवाइयाँ और कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ बताऊंगा, जिसका इस्तेमाल आप अपने एलोपैथी ट्रीटमेंट के साथ करके अपने फंगल को हंड्रेड परसेंट ठीक कर सकते हैं। तो आप वीडियो में आखिरी तक बने रहें। दोस्तों, अगर किसी को Fungal Infection हो गया है तो सबसे पहले उसको कुछ प्रिकॉशन और कुछ चीज़ें ऐसी है जो अपने लाइफस्टाइल में चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहला जो है, Fungal Infection अगर ख़त्म करना है तो सबसे पहला जो रूल जो एक्सपर्ट बताते हैं वो है क्लीन एंड ड्राई, मतलब साफ़ सुथरा रहो और सूखा रहो। आपको रोज़ाना नहाना है, रोज़ाना आपको कपड़े चेंज करना है और नहाने के बाद में आपको अपने बदन को पूरी तरह से साफ़ करना है, सूखा करना है। उसके बाद जो दूसरी एहतियात करना है कि नहाने के बाद में आप जो टॉवेल इस्तेमाल करेंगे तो आपको पहले जो फंगल के अलावा जो एरिया है पहले उसको साफ़ करना है और सबसे आखिरी में आपको फंगल वाले एरिया को साफ़ करना है ताकि आपका फंगल टॉवेल के ज़रिए से दूसरी जगह पर ना फैले। उसके बाद में आपको लूज़ कपड़े पहनना है, अंडरगारमेंट्स बिल्कुल नहीं पहनना है और आपके जो कपड़े हैं वो धूप में सूखे हुए हो या फिर आप उसको गर्म प्रे-, प्रेस जैसे जो है अच्छी तरह से गर्म करके ही पहने। आपके कपड़े जो है वो फैमिली के दूसरे मेंबरों के साथ में वॉश करते वक्त में मिक्स ना हो, इसका भी आपको ध्यान रखना है।
फंगल जो है वो डेटॉल से, सेवलन से या किसी भी एंटीसेप्टिक जो हम लोग कपड़ों के वास्ते इस्तेमाल करते हैं बाकी इन्फेक्शन के लिए, तो याद रखिए डेटॉल से, सेवलन से फंगल किल नहीं होते, ये सिर्फ धूप से, हीट से ही मरते हैं। इसलिए आपको आपके कपड़े, आपके टॉवेल जो है ये कड़क धूप में सुखाना है या आप आयरन यानी प्रेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि Fungal Infection में ट्रीटमेंट क्या-क्या करना है। <clears throat> सबसे पहले अगर हम Allopathic Treatment की अगर बात करें तो Allopathic Treatment में तीन चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। सबसे पहले होता है anti fungal cream. Anti fungal cream के अंदर जो है वो Miconazole की क्रीम आती है, Ketocanozole की क्रीम आती है, Clotrimazole की क्रीम आती है और Terbinafine की क्रीम आती है। और आजकल जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और जिसके सबसे अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं वो है लुलिकेनाजोल। लुलिकेनाजोल आजकल हर छोटी छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी कंपनियां जो है लुलिकेनाजोल की क्रीम बना रहे हैं। आप कोई भी अच्छे कंपनी का लुलिकेनाजोल का क्रीम मिलाकर अपने फंगल की जगह पर लगा सकते हैं। सिर्फ आपको क्रीम लगाते टाइम पे ये ध्यान रखना है कि आपको फंगल जहाँ पे आपका लीजन है, जितना आपको Fungal Infection है उससे आपको दो सेंटीमीटर बाहर तक लगाना है और बाहर से लगाते हुए अंदर आना है, फंगल एरिया तक के लगाना है। दूसरी जो चीज़ इस्तेमाल होती है फंगल के ट्रीटमेंट में वो होता है एंटी फंगल साबुन। एंटी फंगल साबुन साबुन में Clotrimazole और Ketocanozole की साबुन इस्तेमाल होती है। आजकल ज़्यादातर Ketocanozole की साबुन इस्तेमाल हो रही है। Keto soap, इसका नाम आपने सुना होगा। Keto soap जो है वो बहुत ही अच्छे एंटी फंगल साबुन है, तो ये आपको कम से कम महीने से डेढ़ महीना इस्तेमाल करना है। उसके बाद में बात करते हैं खाने वाली दवाइयों की। तो खाने वाले दवाइयाँ बताने से पहले एक चीज़ बता दूँ कि आप क्रीम और साबुन ये बगैर डॉक्टर की सलाह के ले सकते हैं, लेकिन खाने वाली दवाइयाँ आपको आपके डॉक्टर की सलाह से ही लेना है, क्योंकि एंटी फंगल ड्रग जो रहते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग रहते हैं और उसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे यूरिनरी ब्लैडर यानी पेशाब की थैली पे सूजन आना, किडनी पे इन्फेक्शन, लीवर पे इन्फेक्शन या पेट से जुड़े हुए बीमारियाँ, ये ऐसे साइड इफ़ेक्ट एंटी फंगल दवाइयों के देखे गए हैं। तो आपको एंटी फंगल दवाइयाँ जो है बगैर डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना है। इसमें कौन कौन सी दवाई आती है? <clears throat> इसमें सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होता है वो होता है Fluconazole. Fluconazole जो है वो बहुत ही पुराना एंटी फंगल ड्रग है, बहुत सालों से इस्तेमाल हो रहा है। इसमें 150 फिफ्टी एम जी की टैबलेट आती है, बच्चों के लिए 50 एम जी की टैबलेट आती है, 50 एम जी की, 150 एम जी की आती है, 200 एम जी की आती है, 300 एम जी की आती है और 400 एम जी की आती है। ये आपका डॉक्टर आपके एज के हिसाब से, हेल्थ के हिसाब से, सीवियरिटी के हिसाब से और बाकी चीज़ें देखकर आपका डॉक्टर कौन से एम जी की फंगल टैबलेट Fluconazole देना है और हफ्ते में कितने बार देना है ये डिसाइड करता है।
इसके बाद जो एंटी फंगल ड्रग आता है वो है Terbinafine. Terbest, टर्बिनाफोर्स नाम से मार्केट में मिल जाती है। ये भी 250 फिफ्टी एम जी और 500 एम जी की आती है। तो आपका डॉक्टर आपकी सीवियरिटी देखकर ही इसे इस्तेमाल करता है। और तीसरे नंबर पे जो सबसे सुपीरियर एंटी फंगल है, जो ड्रग ऑफ चॉइस है, आजकल सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो है Itraconazole. Itraconazole जो है ये सबसे सुपीरियर ड्रग है, क्योंकि बाकी दवाइयों ने आजकल अपना असर कम करना कम कर दिया है। फंगस, Fungal Infection के अंदर रेजिस्टेंस आ गया है बाकी दवाइयों का, तो Itraconazole ही अभी ड्रग ऑफ चॉइस बचा है, Itraconazole ही इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका भी जो है एक हंड्रेड एम जी की कैप्सूल आती है, एक टू हंड्रेड एम जी की कैप्सूल आती है। तो डॉक्टर आपको जो है आपकी सीवियरिटी देखकर ही और कितने दिनों तक खाना है ये आपका अपना डॉक्टर तय करता है, और आपको एंटी फंगल जो है Itraconazole जो कैप्सूल है वो इस्तेमाल करना है। Itraconazole कैप्सूल इस्तेमाल करते वक्त ये चीज़ ध्यान में रखिए, ये खाना खाने के तुरंत बाद में लेना है, क्योंकि ये एसिडिक मीडिया अगर रहा यानी पेट में आपके एसिड ज़्यादा रहा उस वक्त इसका जो है काम करने का जो है इफिकेसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलते हैं। कई डॉक्टर तो लेमन जूस मतलब नींबू पानी के साथ भी लेने के लिए इसे सलाह देते हैं ताकि इसका जो असर है थोड़ा सा और बढ़ जाए। अब बात करते हैं, आप ट्रीटमेंट तो Allopathic Treatment ले रहे हैं, कई लोग Itraconazole साल एक एक साल से खा रहे हैं, क्रीम भी लगा रहे हैं, साबुन भी लगा रहे हैं, फिर भी उनका फंगल ठीक नहीं हो रहा है। इसकी वजह क्या है, इसके ऊपर आज हमको मेन बात करना है। दोस्तों, सारे ट्रीटमेंट लेने के बाद में भी फंगल ठीक नहीं हो रहा है, इसके बहुत सारे वजह है। इसकी सबसे पहली वजह है इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट। नब्बे परसेंट लोग जो है Fungal Infection का ट्रीटमेंट पूरा नहीं कर रहे हैं। वो 10 से 15 दिन जो है किसी भी डॉक्टर के पास में ट्रीटमेंट करते हैं, उनका फंगल ठीक हो जाता है कुछ देर के लिए, उनको लगता है कि अब हम ठीक हो गए, वो ट्रीटमेंट करना बंद कर देते हैं। तो उससे ये होता है कि फंगल दोबारा से फिर कुछ दिनों के बाद में दोबारा से रीइंफेक्टेड हो जाता है। और बार बार इन्फेक्शन होने से क्या हो रहा है कि मैंने जैसा बताया कि पहले दवाइयाँ काम करना बंद कर दिए, तो अब क्या हो रहा है Itraconazole पे ही आ, मतलब एक Itraconazole का ही सहारा है ट्रीटमेंट के अंदर। तो कई लोग जो इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट कर रहे हैं, दस दिन ले रहे हैं, फिर बाद में कोई और सलाह देता है तो कोई और डॉक्टर के पास जा रहे हैं, वहाँ पे वो भी Itraconazole दे रहा है, फिर वो पंद्रह बीस दिन खा रहे हैं, अच्छा हो गया कि फिर बंद कर दे रहे। तो ये बार बार क्या हो रहा है कि ट्रीटमेंट बंद करने से Itraconazole भी थोड़ा सा असर कम करना कम कर दे रहा है। और जो ट्रीटमेंट आपको महीना भर में आप ट्रीटमेंट से अच्छे हो सकते थे, वही ट्रीटमेंट आपको बाद में तीन महीने लेना है, तीन महीने लेना पड़ रहा है। तो आप जो इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट ना करें, ट्रीटमेंट लगातार करें, बिल्कुल बीच में गैप ना करें। मैं तो अपने पेशेंट को टीबी की मिसाल देता हूँ कि आप ऐसा समझिए कि आपको चमड़ी की टीबी हो गई। जिस तरह से पुराने ज़माने में टीबी वालों को डरा कर गोलियाँ खिलाया जाता था कि भाई आपने अगर आपको छः महीने टीबी का इलाज करना है, अगर आपने बीच में एक भी दिन गोली छोड़ दी है तो आपको दोबारा से छः महीने खाना पड़ेगा। तो ये जो डर बता बता कर जो है अपने जो हेल्थ वर्कर ने टीबी के गोलियाँ खिलाए और आज टीबी हमारे हिंदुस्तान से काफ़ी हद तक के ख़त्म हो गई है। तो हमें Fungal Infection भी हमारे सोसाइटी से, हमारे मुल्क से ख़त्म करना है। तो हमें जो है पूरा ट्रीटमेंट करना है। जब तक आपका डॉक्टर ट्रीटमेंट बंद करने के लिए नहीं कहता है, जब तक आपको ट्रीटमेंट बंद नहीं करना है। क्योंकि हो रहा कैसा है, हम इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट कर रहे हैं, दोबारा फंगल आ रहा, उस दौरान हम कैरियर फेज में रह रहे, हमारे वजह से कई लोगों को और फंगस हो जा रहा, उनके वजह से कई और लोगों को हो जा रहा। इस तरह से ये पूरे सोसाइटी में Fungal Infection फैल रहा है। तो याद रखिए आपकी जिम्मेदारी, आपको अगर फंगल हो गया तो आप उसका पूरे से पूरा ट्रीटमेंट कीजिए, एक भी दिन टैबलेट को बंद ना कीजिए जब तक आपका डॉक्टर बंद करने के लिए नहीं कहता है। दूसरी जो वजह है रिकरेंसी की, वो है क्या हो रहा है कि फैमिली मेम्बर में एक से दो, एक से ज़्यादा कई लोगों को Fungal Infection हो रहा है, तो वो इंडिविजुअली आकर ट्रीटमेंट कर रहे हैं। पहले कोई एक मेंबर आकर ट्रीटमेंट कर देता है, उसका अच्छा हो जाता है, लेकिन घर में बाकी लोगों को Fungal Infection वैसे ही रहता है, ये दोबारा उनके कांटेक्ट में आता है, दोबारा जो प्रिकॉशन करना चाहिए नहीं होता है, तो दोबारा से घर के घर में Fungal Infection घूमते जा रहा है। जब किसी को बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, वो किसी डॉक्टर के पास जा रहा है, थोड़े दिन का ट्रीटमेंट कर रहा है, थोड़ा खुजली कम हो गया, अच्छा लगा, ट्रीटमेंट बंद कर दे रहा है, तो क्या हो रहा है कि फैमिली में से फंगल निकल नहीं रहा और बार बार वहीं पे वहीं घूम रहा है। तो आपको ये करना है कि फैमिली में जितने भी मेंबर आपके Fungal Infection से इन्फेक्टेड है, आपको सबका इलाज साइमल्टेनियसली सबका साथ में करना है, पूरे प्रिकॉशन करना है। और तीसरी जो सबसे अहम वजह है रिजल्ट नहीं मिलने की, वो है स्टेरॉयडल क्रीम। बहुत सारे लोग Fungal Infection की शुरुआत में ही या कुछ लोग बीच में डॉक्टर का ट्रीटमेंट छोड़कर कोई सलाह दे देता है बीच में, तो एंटी फंगल क्रीम लगा, स्टेरॉयडल क्रीम जो है Fungal Infection पे लगा रहे हैं। स्टेरॉयडल क्रीम जो है क्या करता है कि स्टेरॉयडल क्रीम कौन से होते हैं, जिसमें बेक्लोमिथाजोन होता है, हाइड्रोकॉर्टिजोन होता है या क्लोबेटासोल होता है। तो ये जो क्रीम में ये तीनों चीज़ें हैं स्टेरॉयड, वो क्रीम लगाने से क्या होता है कि तुरंत में तो आपको आराम पड़ जाता है, सूजन उतर जाती, चट्टा मिट जाता, तो आपको लगता है आपका फंगल ठीक हो गया। लेकिन स्टेरॉयड क्रीम से क्या होता है कि आपकी स्किन पतली हो जाती, स्किन के अंदर जो है वो झाइयाँ आना शुरू हो जाती है, लूजपना लूजपना स्किन के अंदर आ जाता है स्टेरॉयड से। तो उसकी वजह से क्या होता है कि तुरंत में तो आपको लगता है कि आपका फंगल ठीक हो गया, लेकिन जो फंगस है वो दोबारा उनकी क्या होती है, मॉर्फोलॉजी चेंज हो जाती है, क्योंकि स्टेरॉयड जो है वो इम्यूनोसप्रेसेंट है, स्किन को पतला करते हैं, स्किन को लूज कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो फंगल है वो तो फंगल को मारते नहीं स्टेरॉयड, वो सिर्फ क्या करते हैं आपका ये सूजन को और खुजली को कम करते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है कि फंगल की मॉर्फोलॉजी भी चेंज हो जाती है, फंगल आपका पहले से ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। और फिर क्या होता है कि जैसे आप क्रीम लगाना बंद कर दे रहे तो वो दोबारा पहले से ज़्यादा आपको जो है इन्फेक्शन बढ़ जाता है। अगर आपका पहला चट्टा दो सेंटीमीटर का था, आपने स्टेरॉयडल क्रीम लगाए, कुछ दिन तक कैसा लगा आपको कि वो साफ़ हो गया, लेकिन जब दोबारा होता है तो वो इतना फास्ट फैलता है कि दस से पंद्रह सेंटीमीटर का हो जाता है और जिसम में कई और जगह भी आना शुरू हो जाता है। तो याद रखिए आपको Fungal Infection में स्टेरॉयडल क्रीम बिल्कुल भी नहीं लगाना है, जिसमें बेक्लोमिथाजोन हो, हाइड्रोकॉर्टिजोन हो या फिर क्लोबेटासोल हो, जो क्रीम में ये कंटेंट हो, वैसे क्रीम आपको Fungal Infection में गलती से भी नहीं लगाना है। बहुत सारे लोग डर्मीफाइव, टोटल डर्म या बेटनोवेट जीएम या बेटनोवेट सीरीज़ के बहुत सारे क्रीम जो है लाकर Fungal Infection पे लगा रहे हैं। इससे बार बार उनको Fungal Infection हो रहा है और वो कैरियर फेज़ में कई लोगों को भी इन्फेक्टेड कर दे रहे हैं। तो आपको स्टेरॉयडल क्रीम बिल्कुल नहीं लगाना, ये चीज़ ध्यान में रखिए। इससे जो है आपका फंगल का जो ट्रीटमेंट है आगे चल के फिर बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि आपने सारी प्रिकॉशन कर लिए, ट्रीटमेंट भी सही तरह से ले लिए और जो एहतियातें करना था वो भी कर लिए, फिर भी आपका फंगल अगर ठीक नहीं हो रहा है तो अब क्या करें। देखिए, आजकल जो इम्यूनिटी जो है बहुत सारे लोगों की कमज़ोर हो चुकी है और ड्रग रेजिस्टेंस आ गया है, जैसा मैंने बताया कि बहुत सारी दवाइयाँ काम करना बंद कर रही है। तो ऐसे वक्त में हम लोगों को क्या करना है कि आपके Allopathic Treatment के साथ में Ayurvedic Treatment भी करना है। Ayurvedic में मैं दो गोलियों के नाम बताऊंगा। पहली गोली है Arogya vati, जो पतंजलि कंपनी की आती है। इसमें गुडूची, जिसे गुड़वेल भी कहा जाता है, और इसमें Neem है और इसमें तुलसी है। ये तीनों दवाइयाँ बहुत ही अच्छे इम्यूनिटी बढ़ाने वाले ड्रग है। Neem को तो बहुत ही अच्छा एंटी फंगल माना गया है। तो Arogya vati आप पतंजलि शॉप से या ऑनलाइन जो है लेकर आ सकते हैं। दो गोली सुबह, दो गोली शाम में लगातार तीन महीने ले सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके साथ में आपको लेना है Gandhak Rasayan टैबलेट। Gandhak Rasayan टैबलेट तकरीबन सभी Ayurvedic कंपनियां वाले बनाते हैं। डाबर हो, बैद्यनाथ हो, सांडू हो, ऊंझा हो, दूध पापेश्वर हो, ये सभी कंपनियों के जो है Gandhak Rasayan टैबलेट आते हैं। आपको Arogya vati के साथ में दो गोली सुबह, दो गोली शाम में लेना है। इसके भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये आपके Allopathy Treatment का ड्यूरेशन कम करेंगे, आपके जो है बार बार Fungal Infection हो रहा है इसको ख़त्म करने में मदद करेंगे। और Fungal Infection के अंदर जो अगर स्टेरॉयडल क्रीम से जो आपको लीजन बढ़ गए हैं या स्किन लूज़ हो गई है तो इसमें भी ये दोनों गोलियां बहुत अच्छे काम करते हैं। तो आपको आपके Allopathic Treatment के साथ में Arogya vati और Gandhak Rasayan दो दो सुबह शाम लेना है। आपका Allopathy Treatment बंद करने के बाद में भी आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, या बगैर डॉक्टर की सलाह के भी ले सकते हैं। उसके बाद में एक Ayurvedic साबुन आती है हिमालय कंपनी की एक्टरिल। ये आपको जो है कंटिन्यू तकरीबन एक साल तक लगाना है, क्योंकि आप जो एंटी फंगल साबुन लगाएंगे Keto soap या Ketocanozole की कोई भी साबुन, ये आप ज़्यादा दिन नहीं लगा सकते, इसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट है। तो एक से डेढ़ महीना जब तक आपका फंगल ठीक नहीं होता, जब जब तक आपको Ketocanozole के साबुन लगाना है। उसके बाद में ये Ayurvedic साबुन एक्टरिल हिमालय कंपनी की कोई भी मेडिकल शॉप पे आपको मिल जाएंगे। ये आपको तकरीबन छः महीने से एक साल तक आपको लगाना है। अगर आपको Actaril soap नहीं मिलती है तो Neem की साबुन जो है तकरीबन सभी मेडिकलों पे मिल जाती है, Ayurvedic दुकानों पर। तो कोई भी Neem की साबुन, Neem बहुत ही अच्छा एंटी फंगल ड्रग है, तो आपको Neem की साबुन जो है इस्तेमाल करना है।
दोस्तों, हमने एंटी Fungal Infection के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताने की कोशिश करें। अगर इसके बाद भी आपके कुछ क्यूरीज है तो आप हमारे व्हाट्सएप पे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, हम उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो काम का लगे, अगर आपको लगे कि इससे Fungal Infection दूर करने में कुछ मदद हो सकती है, तो इसे ज़रूर आप सोसाइटी में शेयर कीजिए, अपने दोस्तों तक, अपने रिश्तेदारों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और हमारा चैनल Dr Jibrail Washim, इसे आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम हमारा हर नया वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। Thank you, bye.